हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं आपका दोस्त Sanjay Kumar Swami. एक बार फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, हमारे चल रहा है Adobe Premiere Pro. Adobe Premiere Pro के अंदर आज का हमारा जो टॉपिक है वो है blur एंड Sharpen. इसके अंदर मैं आपको एग्जांपल दे करके बताऊंगा कि आप blur को और शार्पनेस को किस तरह से यूज़ में ले सकते हैं। आपको याद होगा फोटोशॉप के अंदर भी इन्हीं ऑप्शंस को हमने फिल्टर मेन्यू के अंदर देखा था। Sharpen से आप फोटो के अंदर शार्पनेस लेकर आ सकते हैं, वीडियो के अंदर भी इसी तरह से यहाँ पर शार्पनेस लेकर के आ सकते हैं और blur से आप blur कर सकते हैं। लेकिन आप blur को यूज करके animate भी कर सकते हैं बहुत अच्छा, और Transition effect भी बना सकते हैं। मैं आपको इस video के अंदर इनके बारे में बताऊंगा, इनको यूज लेकर के और टॉगल Animation ऑन करके Animation के जरिए मैं आपको बताऊंगा कि आप किसी भी video के अंदर, Title के अंदर, टेक्स्ट के अंदर और Transition के अंदर किस तरह से इनको यूज़ में ले सकते हैं। तो आइए शुरुआत करते हैं। सबसे पहले इन सभी के बारे में बात करते हैं, किस तरह से इनको यूज़ में ले सकते हैं।
यहाँ पर मैं एक म्यूज़िक लेके आया हूँ और दो क्लिप है मेरे पास में। उन दोनों क्लिप्स को देखिए, मैं यहाँ पर टाइमलाइन के अंदर लेके आ रहा हूँ। ये क्लिप्स है मेरे पास में, इनके साथ में जो ऑडियो है मैं हटा देता हूँ। आज का जो हमारा टॉपिक है वो यहाँ पर है
video effects के अंदर आप जाएंगे तो blur के अंदर, blur एंड Sharpen के अंदर आपको जो ऑप्शन नज़र आ रहे हैं उनके बारे में हम आज बात करने वाले हैं। जिसके अंदर एक है camera blur, channel blur, compound blur, directional blur, Gaussian blur, last में Sharpen और unsharp mask. Mask. फोटोशॉप के अंदर जिस तरह से हमने इन सभी ऑप्शंस का यूज़ किया था फोटो के ऊपर, उसी तरह से video के अंदर हम video के ऊपर भी इनको यूज़ में ले सकते हैं। Gaussian blur सेम उसी तरह से है, blur करेगा, और Directional Blur है वो डायरेक्शन, एक डायरेक्शन के अंदर blur करेगा 90 70 डिग्री इस तरह से। और इसी तरह से Compound Blur, Channel Blur किसी स्पेसिफिक चैनल को, और इस तरह से camera blur है। तो इनको यूज़ में कैसे ले सकते हैं आपको बारी बारी से मैं बता दूं। जैसे कि camera blur को हम इसके ऊपर लेकर के आएंगे तो यहाँ पर कुछ ऑप्शन आ रहे हैं, आप इनको Animation भी दे सकते हैं। हम भी एक एग्जांपल लेंगे Animation के लिए, एक एग्जांपल दे करके मैं आपको बताऊंगा। तो ये इस तरह से camera blur यहाँ पर परसेंट, कितने परसेंट आप रखना चाहते हैं, इसको आप जैसे जैसे बढ़ाएंगे ये कैमरे के अंदर जिस तरह से blur होता है उसी तरह से बैक साइड से यहाँ से इस तरह से blur कर रहा है। तो इस तरह से ये blur करता है। अब मैं इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। अगर आप ये यूज़ में लेना चाहें तो यहाँ पर ले सकते हैं। उसके बाद में Channel Blur है, क्लिक करेंगे तो यहाँ पर चैनल रेड चैनल को blur करना है, ग्रीन चैनल को करना है, ब्लू चैनल को blur करना है, किसी स्पेसिफिक चैनल को आप करना चाहते हैं तो Channel Blur को यहाँ से यूज़ में ले सकते हैं। उसके बाद में Compound Blur है, क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद में ये क्या करेगा, दूसरे किसी लेयर के साथ में मिक्स करेगा। अब जैसे कि यहाँ पर एक क्लिप है ऊपर, तो मैं एक क्लिप नीचे ऊपर इस तरह से ले लेता हूँ, ये ऊपर और ये क्लिप यहाँ पर नीचे। ऊपर वाली क्लिप के ऊपर मैं ये effect दे रहा हूँ और Compound Blur के अंदर यहाँ पर सिलेक्ट कर लेता हूँ video वन।
और फिर करेंगे हम क्या करेंगे, इसको मैक्सिमम blur को इस तरह से बढ़ाएंगे। जैसे जैसे मैं बढ़ा रहा हूँ, blur होने के बाद में इसके पीछे से जो video दिख रहा है वो ये वाला आपको video दिख रहा है। देख लीजिए आप, ये वाला video कैसा है, ये वाला video है। तो ये वाला जो इसके पीछे एक नंबर, अ, video के अंदर आ रहा है वो दिख रहा है। blur होने के बाद में यहाँ पर मैं इसको कम करूँगा जैसे जैसे वापस, तो अंदर से इस तरह से फेड हो रहा है। ये देखिए, ये पीछे वाला video, यहाँ पर ये जो फ्लावर दिख रहा है वो मैं और यहाँ पर कम ले, कर लेता हूँ इस तरह से। ये देखिए यहाँ पर साइड में एक तरह से यहाँ पर आप कह सकते हैं कि, अ, फ्रेम की तरह बन रहा है। यहाँ पर एक तरह से फ्रेम ही बन रहा है। थोड़ा और बढ़ाऊंगा तो ये देखिए यहाँ तक ये फ्रेम आ गया, यहाँ तक, यहाँ तक और यहाँ तक। और if layer size is different, अगर, अ, ये जो, अ, लेयर की साइज़ अगर अलग होगी तो क्या होना चाहिए, उस ट्रेस मैप टू फिट कर देगा। अगर छोटा होगा ये video तो इसको यहाँ तक बराबर कर देगा। और इन्वर्ट blur का मतलब ये उल्टा करके दिखाएगा फिर इस तरह से। इसको effect को यहाँ से अभी मैं डिलीट कर देता हूँ। उसके बाद में Directional Blur, इसमें किसी एक डायरेक्शन के अंदर आप दे सकते हैं blur effect. जैसे कि यहाँ से आपको blur की लेंथ बढ़ानी होगी। अभी डायरेक्शन जीरो डिग्री, आप जैसे जैसे डिग्री बढ़ाएंगे तो इस तरह से, अ, फिफ्टी डिग्री के आसपास या इस तरह से यहाँ पर Directional Blur भी यूज़ में ले सकते हैं। हमने, अ, फोटोशॉप के अंदर भी इस तरह का blur यूज़ में लिया था। ये देखिए कुछ इस तरह से यहाँ पर blur आप यूज़ में ले सकते हैं, कितने डिग्री आप रखना चाहते हैं। और यहाँ से इसके, अ, animate भी कर सकते हैं टॉगल Animation ऑन करके। और यहाँ से आप जो है इसके अंदर मास्क भी यूज़ कर सकते हैं, कितनी दूर के अंदर आपको blur करना है। Blur को वैसे फेस blur के ऊपर भी आप यूज़ में ले सकते हैं। किसी का यहाँ पर अगर फेस हो और उसे आप अगर blur करना चाहते हैं तो ये मास्क को, अ, इस तरह से उसके फेस के ऊपर बना करके आपको रखना होगा। अगर फेस उसका मूव करेगा तो फिर ये भी यहाँ पर इस तरह से मूव करना चाहिए। साथ साथ में आपको उसके लिए क्या करना होगा, टॉगल Animation ऑन करके Animation बनाना होगा, जो हम पहले से ही बात कर रहे हैं कि Animation किस तरह से बनाते हैं। उसके बाद में ये हो गया, यहाँ पर इस Animation को, मास्क को आप इस तरह से यूज़ में ले सकते हैं। मास्क की ओपासिटी इस तरह से सब कम ज़्यादा यहाँ से कर सकते हैं। Directional Blur के बाद में यहाँ पर आता है Gaussian blur, जिसको हम अभी यूज़ में लेने वाले हैं। इस तरह से आप सिंपल Gaussian blur इसको यूज़ कर सकते हैं। और उसके बाद में यहाँ पर आगे हम चलते हैं शार्पनेस। फोटो के अंदर, video के अंदर यहाँ पर, अ, फुल कर देता हूँ क्वालिटी के अंदर। आप अगर शार्पनेस चाहते हैं, अभी इतनी शार्प नहीं है फ़ोटो, तो आप क्या कर सकते हैं, Sharpen को यहाँ पर ऐड करके और शार्पनेस बढ़ा सकते हैं फ़ोटो के अंदर। अभी देखिए इस तरह से शार्प हो जाएगी फ़ोटो। कंट्रोल जेड करूँगा तो वापस blur हो रही है। कंट्रोल शिफ्ट जेड के साथ में यहाँ पर ये देखिए blur दिख रही है, शार्पनेस दिख रही है। तो इस तरह से आप Sharpen को यूज़ ले सकते हैं। और उसके बाद में unsharp mask है, सेम फोटोशॉप की तरह इसको भी कर सकते हैं अपने हिसाब से, और इसके अंदर रिड्यूस कितना होना चाहिए Sharpen के लिए ये है, इसके अंदर आप यहाँ पर एडजस्टमेंट अपने हिसाब से कर सकते हैं।
अब मैं आपको यहाँ पर एक एग्जांपल दे करके बता रहा हूँ। एक हम Title animate करेंगे तो किस तरह से मैं आपको बताऊंगा वो video फुटेज एग्जांपल जो आउटपुट होगा वो मैं आपको पहले यहाँ पर दिखा रहा हूँ।
ये फुटेज जो आपने अभी देखा है ठीक ऐसा ही हम इस video के अंदर बनाएंगे, और जो लास्ट के अंदर मैं इसको कंप्लीट करके रेंडर करूंगा उसके बाद में जो आउटपुट होगा तो वो आउटपुट आप देखने के लिए सेम इसी क्लिप को यहाँ से इसी टाइम से दोबारा देखें, क्योंकि वही क्लिप जो एंड में हम आउटपुट करेंगे, रेंडर करेंगे, सेम उसी क्लिप को मैं यहाँ पर बीच में दिखा रहा हूँ। तो जो आपने अभी क्लिप देखी है उसी को हम किस तरह से बनाएंगे, यही हमारा एग्जाम्पल है। तो आइए शुरुआत करते हैं।
अब मैं आपके सामने एक एग्जाम्पल लेने वाला हूँ। एग्जाम्पल के अंदर हम क्या करेंगे, टेक्स्ट के ऊपर भी और video के ऊपर भी मैं आपको blur यूज़ करके बताऊंगा। आप Gaussian blur भी यूज़ में ले सकते हैं, यहाँ पर मैं आपको camera blur यूज़ में लेकर के दिखाऊंगा। तो देखिए किस तरह से एक एग्जांपल ले रहा हूँ, जैसे कि आ, कोई video स्टार्ट होता है उसका Title वगैरह आता है तो उसके अंदर मैं Animation करके आपको इस video के अंदर दिखाने वाला हूँ। कैसे करेंगे, देखिए यहाँ पर सबसे पहले प्रोजेक्ट के अंदर जाएंगे और यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूँ, राइट क्लिक करने के बाद में न्यू आइटम, न्यू आइटम और उसके बाद में मैं Title के ऊपर क्लिक करूँगा। यहाँ पर लिख रहा हूँ welcome, ये Title का नाम है। और यहाँ पर फिर मैंने बताया था जैसे कि Title वाले video के अंदर कि आप इस तरह से यहाँ पर Title दे सकते हैं। मैं यहाँ पर welcome लिख देता हूँ और बीच में सेंटर में लेकर के आएंगे इसको, और इसकी साइज़ हम यहाँ से बढ़ा देते हैं एक बार, और इसका फ़ॉन्ट भी यहाँ से हम दूसरा ले लेते हैं। मान लीजिए ये फ़ॉन्ट मैंने ले लिया है, तो इसको सेंटर में ले आते हैं, ये सेंटर में आ गया। अब क्या करेंगे, यहाँ से थोड़ी सी इसकी शेडो बढ़ा देते हैं, शेडो दे ही देते हैं इसके। और अगर आप स्ट्रोक वगैरह देना चाहें तो इनर स्ट्रोक दे देते हैं। चलिए इनर स्ट्रोक, और कौन से कलर के अंदर वगैरह के अंदर किस तरह से आपको देनी है देख लीजिए। इसके अंदर स्ट्रोक फिर रेड कलर की अच्छी नहीं लगेगी, थोड़ा सा ब्राउन हल्का सा कर देते हैं इस तरह से, यही रख देते हैं। सिंपल मैं बता रहा हूँ आपको। और उसके बाद में ये टेक्स्ट हमने तैयार कर लिया, बिल्कुल सेंटर में है। और अब हम क्या करेंगे।
अब इस टेक्स्ट के साथ में क्या करेंगे, Animation करेंगे। ये टेक्स्ट है और हम क्या करने वाले हैं, अब यहाँ पर थोड़ा इसको जूम कर लेते हैं। यहाँ पर भी थोड़ी जगह चाहिए Animation करने के लिए, थोड़ी इसको भी जूम कर लेते हैं। और यहाँ पर मैं ऐड कर रहा हूँ, इसके अंदर हमें दो तरह के effect देने हैं। एक ये जूम होकर के आना चाहिए, तो पहले ये दे देते हैं। मोशन के अंदर जाएंगे और यहाँ पर स्केल यूज़ ले रहा हूँ। यहाँ ओपासिटी का ये ऑप्शन ऑफ कर देते हैं, ओपासिटी हमें फुल चाहिए। अब जाएंगे हम स्केल के ऊपर, स्केल के अंदर टॉगल Animation ऑन करेंगे। ऑन करने के बाद में सबसे पहला फ्रेम है ये, यहाँ पर सबसे पहले, और स्केल इसका बिल्कुल कम कर देते हैं, जहाँ टेक्स्ट नहीं दिख रहा है बिल्कुल कम कर दिया, जीरो पे आ गया। अब क्या करना है, हमें थोड़ी दूर के बाद में आगे बढ़ने के बाद में वापस एक यहाँ पर की फ्रेम बनाएंगे और इसके अंदर मैं क्या कर रहा हूँ, इसको बढ़ा देते हैं, करीब करीब हंड्रेड के आसपास ही कर देंगे इसको, नाइन्टी फाइव कर देते हैं या हंड्रेड कर देते हैं, हंड्रेड कर देते हैं। अब क्या करेंगे, एक और आगे थोड़ा चलेंगे, की फ्रेम बनाएंगे, ये एंड तक बनाएंगे, यहाँ पर नहीं बनाएंगे, यहाँ पर कोई की फ्रेम बनाएंगे। और इस की फ्रेम के अंदर हम क्या करेंगे, हंड्रेड की बजाय अब इसको थोड़ा और बढ़ाएंगे और वन ट्वेंटी के आसपास कर देंगे, वन ट्वेंटी में कर देता हूँ। अब देखिए यहाँ ये जो की फ्रेम है, यहाँ पर तुरंत ये जल्दी से यहाँ पर इस तरह से effect आएगा और उसके बाद में धीरे धीरे ये बड़ा हो रहा है। इसको थोड़ा मैं और यहाँ पर रख देता हूँ। यहाँ पर इसके ऊपर देखिए, इस की फ्रेम के ऊपर मैं इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पर हंड्रेड नहीं रखते हैं, मैं कर लेता हूँ यहाँ पर नाइन्टी। इसलिए नाइन्टी ताकि यहाँ से यहाँ तक जो है वो जल्दी जल्दी बड़ा होगा, नाइन्टी से आगे वन ट्वेंटी तक, और इस तरह से अच्छा लगेगा। तो ये सबसे पहले इस तरह से आया, थोड़ा सा इसको भी बढ़ा देते हैं यहाँ पर, और यहाँ तक इसको रखना है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पर जो एडिशनल effect है उनके अंदर से Gaussian blur का effect देंगे। सिलेक्ट करेंगे क्लिप को, इसके ऊपर लेकर के आएंगे और Gaussian blur का ये effect देंगे। कैसे देना है, बिल्कुल यहाँ पर स्टार्टिंग के अंदर से शुरुआत करेंगे और इसको blur कर देंगे। टेक्स्ट को यहाँ पर दिख नहीं रहा है पूरी तरह से, हमें क्या करना है, इस तरह से blur कर देना है। और इसका हम बनाएंगे अभी टॉगल Animation ऑन करने के बाद में ये की फ्रेम, और इस की फ्रेम को मैं बिल्कुल स्टार्टिंग के अंदर लेकर के आ रहा हूँ और यहाँ पर इसे थोड़ा पहले कर देते हैं या बिल्कुल उसी पॉइंट पे भी आप कर सकते हैं। इसको मैं ब्लरनेस अब यहाँ पर जीरो कर देता हूँ। तो अब देखिए यहाँ से जब यहाँ तक आएगा इस तरह से आएगा टेक्स्ट। इसके एकदम आप बराबर भी कर सकते हैं, एकदम यहाँ पर थोड़ा और मैं आगे बढ़ा देता हूँ।
तो इस तरह से ये टेक्स्ट आ रहा है। अब इसी तरह से इस टेक्स्ट को जब एंड होगा, जाए, जाएगा कैसे, उसी का भी Animation हम कर देते हैं। यहाँ एक की फ्रेम बनाते हैं जो बिल्कुल यहाँ पर जीरो ब्लरनेस के ऊपर रहेगा और उसके बाद में यहाँ से लेकर के एंड में एक और की फ्रेम बनाते हैं लास्ट में, और इस की फ्रेम के ऊपर हम क्या करेंगे, इसको पूरी तरह से blur करेंगे। की फ्रेम को पहले इधर लेकर के आ रहा हूँ मैं और इस की फ्रेम के ऊपर यहाँ पर बनाते हैं दोबारा से ये की फ्रेम और इसको blur करेंगे, पूरी तरह से blur कर देंगे। अब यहाँ से लेकर यहाँ तक जाएगा तो पूरी तरह से वापस टेक्स्ट जो है वो blur हो जाएगा इस तरह से। अब देखिए मैं स्टार्टिंग से आपको दिखाऊं इस टेक्स्ट को तो आप समझ पाएंगे। प्ले कर रहा हूँ, इस तरह से टेक्स्ट आया और ये टेक्स्ट यहाँ से चला गया। अब देखिए इसी तरह से सेम इसी तरह से आप और भी दूसरे टेक्स्ट लेकर के आना चाहेंगे तो वो किस तरह से करेंगे, इसी टेक्स्ट के ऊपर प्रोजेक्ट के अंदर चले जाते हैं। यहाँ पर प्रोजेक्ट के विंडो के अंदर और यहाँ पर जैसे ये welcome है उसी तरह से मैं इसके ऊपर डबल क्लिक कर रहा हूँ यहाँ से, और यहाँ पर जो ऑप्शन है new title based on current title, same ऐसा ही आपको बनाना है तो क्लिक करेंगे इसके ऊपर, नए Title का नाम मैं लिख देता हूँ फ्रेंड्स, ओके करेंगे और टेक्स्ट यहाँ पर चेंज कर देंगे, फ्रेंड्स लिख देंगे। अब इसको सेंटर में लेकर के आएंगे, ये बिल्कुल सेंटर में भी आ गया।
तो welcome के बाद में जिस तरह से हमने फ्रेंड्स लिखा है उसी तरह से उसके बाद में हम लिखेंगे Sanjay Kumar Swami और उसके बाद में adobe Premiere Pro और उसके बाद में मैं यहाँ पर लिख देता हूँ एपिसोड थर्टी सेवन। तीनों के तीनों टेक्स्ट हम इसी तरह से बेस्ड ऑन करंट Title के ऊपर क्लिक करके लिखेंगे।
उसके बाद मैं ऐसे इसको बंद कर दूंगा। अब देखिए यहाँ पर welcome के अलावा जो सभी टेक्स्ट हैं उनको सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर लेकर के आएंगे welcome. अब ये सीधा उनको करेंगे welcome friends और ये उसके बाद में, ये उसके बाद में। अब देखिए इन सभी के लिए मैं आपको बता रहा हूँ कैसे करेंगे, सेम effect कैसे अप्लाई करेंगे। Welcome को सिलेक्ट करेंगे, सिलेक्ट करने के बाद में किसको सिलेक्ट किया, देखिए हमने यहाँ पर सिलेक्ट किया है, अब हमने यहाँ पर welcome को सिलेक्ट किया है, इस welcome को सिलेक्ट किया है। सिलेक्ट करने के बाद में मोशन के ऊपर जाएंगे, राइट क्लिक करेंगे, सेव प्रीसेट, इसके अंदर मोशन प्रीसेट आ गया। मैं लिख रहा हूँ यहाँ पर फॉर Title, ओके और ओके कर देंगे। ये प्रीसेट के अंदर यहाँ पर आ गया ये फॉर Title ये है, इससे पहले वाले इनको हटा देते हैं।
ये मोशन प्रीसेट फॉर Title ये यहाँ पर आ गया प्रीसेट के अंदर। आप अपने खुद के प्रीसेट यहाँ पर बना के भी रख सकते हैं। इसी तरह से एक और यहाँ पर जो Gaussian blur का है, राइट क्लिक करेंगे, सेव प्रीसेट, और फॉर मैं नाम लिख रहा हूँ, डिस्क्रिप्शन भी आप देख सकते हैं और नाम अपने हिसाब से यहाँ पर कोई भी चेंज करके लिख सकते हैं। अब दोनों effect यहाँ पर हमने सेव कर लिए हैं प्रीसेट बना करके। अब हमें करना क्या है, दोनों ये जो प्रीसेट है इन सभी के ऊपर इस तरह से अप्लाई करना है। ये अप्लाई तीनों को एक साथ इनको सिलेक्ट किया और, और यहाँ से ड्रैग एंड ड्रॉप कर देंगे तीनों के ऊपर, ये अप्लाई हो गया। इसी तरह से Gaussian blur वाला भी तीनों के ऊपर अप्लाई हो गया। अब देखिए ये तीनों के तीनों किस तरह से चलते हैं। अब हमें एक और काम करना है, पहले देख लेते हैं यहाँ पर बिल्कुल सही तरह से हुआ है कि नहीं हुआ है, सब आ रहे हैं। अब हमें क्या करना है, यहाँ पर थोड़ा जूम करके आपको बता रहा हूँ। देखिए ये जो है फ्रेंड्स, इसको यहाँ पर थोड़ा सा अंदर की साइड में लेके जाएंगे, इस तरह से चलाएंगे, यानी कि जैसे ही एक ख़त्म हो रहा है, एंड हो रहा है टेक्स्ट का, उसके जस्ट बाद में तुरंत दूसरा आना चाहिए इस तरह से। तो आप इस तरह से इनको नज़दीक में लेके जाएंगे, जब ये धुंधला हो रहा है यहाँ पर, उसी टाइम नेक्स्ट की प्रोसेस यहाँ पर इस तरह से स्टार्ट हो जानी चाहिए। तो इस तरह से मैंने टेक्स्ट को यहाँ पर डिज़ाइन कर लिया है। और सेम इसी तरह से जो यहाँ पर क्लिप्स हैं इनके ऊपर मैं अप्लाई कर रहा हूँ, यहाँ पर इफेक्ट्स के अंदर से blur एंड Sharpen के अंदर जो camera blur है वो यहाँ पर मैंने अप्लाई कर दिया इस क्लिप के ऊपर। और camera blur को भी animate करेंगे, इस क्लिप के ऊपर अप्लाई किया, टेक्स्ट का काम हमने कंप्लीट कर दिया। इस क्लिप के ऊपर मैं camera blur को अप्लाई कर रहा हूँ और जो camera blur है उसके अंदर अभी परसेंटेज बढ़ा देते हैं थोड़ा, इतना मैंने रख दिया है। और यहाँ पर की फ्रेम भी बनाएंगे अब, तो इसको ऑन किया, टॉगल, और ऐड करेंगे की फ्रेम, यहाँ पर ये की फ्रेम ऐड किया और थोड़ा आगे जाने के बाद में एक और की फ्रेम यहाँ पर बनाएंगे और उसके अंदर 20% तक कम कर देंगे। और उसके बाद में थोड़ा और आगे जाने के बाद में एक और की फ्रेम बनाएंगे और यहाँ पर 0% रख देंगे। तो जैसे जैसे ये टेक्स्ट कंप्लीट होगा इस तरह से आएगा टेक्स्ट। देखिए अब आप इसको देख सकते हैं यहाँ पर इसके अंदर रेड के अंदर दिखा रहा है। अब ये यहाँ पर आप Transition भी बना सकते हैं, जैसे ये फुटेज है, बैकग्राउंड वाला फुटेज, ये चेंज हो रहा है यहाँ पर, तो इन दोनों के बीच में यहाँ पर ये भी बना सकते हैं आप। अब देखिए किस तरह से आप बना सकते हैं, मैं आपको बना करके यहाँ पर बता देता हूँ। अब इसके अंदर लास्ट में से कुछ सेकंड पहले क्या करते हैं, यहाँ पर एक इसी के अंदर की फ्रेम, पहले वाली क्लिप को सिलेक्ट किया, इसके अंदर यहाँ पर की फ्रेम बनाया और इसके बाद में एक और यहाँ पर की फ्रेम बनाएंगे जिसके अंदर इसको blur कर देंगे। कितना blur कर रहे हैं, हंड्रेड परसेंट blur कर दिया।
इतना मैंने यहाँ पर blur कर दिया, यहाँ से लेकर यहाँ तक इतना blur हो गया है। अब देखिए सेम इसी जगह पर मैं ये क्लिप लेकर के आ रहा हूँ यहाँ तक, और सेम इसी तरह से इसके अंदर भी करेंगे। Camera blur यूज़ लिया और यहाँ पर स्टार्टिंग में फुल blur करेंगे हंड्रेड परसेंट के आसपास, और टॉगल Animation ऑन करेंगे, और ये जो की फ्रेम है उसे थोड़ा आगे जाएंगे इस तरह से। कहाँ तक जाएंगे, प्ले हेड देखिए यहाँ तक, यहाँ जहाँ तक ये क्लिप एंड हो रही है यहाँ तक आएंगे, फिर एक की फ्रेम और यहाँ पर जीरो कर देंगे, और फिर इसी तरह से आगे चलता रहेगा। अब देखिए यहाँ पर इन दोनों के बीच में हम बना रहे हैं ट्रांजैक्शन। अब ट्रांजैक्शन ये तो हो गया, लेकिन इसके अंदर फिर भी यहाँ अचानक से ये blur हो रहा है, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, यहाँ से ओपासिटी, ओपासिटी कहाँ कहाँ पर, इन दोनों के अंदर। तो प्ले हेड को वापस मैं यहीं पर रख रहा हूँ, यहाँ पर रखा प्ले हेड, और इस जगह पर टॉगल Animation इसका ऑन कर दिया। इस जगह पर मैं एक की फ्रेम बनाऊंगा, यहाँ पर हंड्रेड परसेंट ओपासिटी है। और इसके बाद में यहाँ एंड पर होते होते एक बार मैं की फ्रेम यहाँ पर बना लेता हूँ। यहाँ पर की फ्रेम बनाया, ओपासिटी इसकी जीरो कर देते हैं। अब इस जीरो ओपासिटी वाले की फ्रेम को बिल्कुल मैं यहाँ पर एंड में छोड़ देता हूँ लेके जाके इस तरह से। और सेम इसी तरह से इस नेक्स्ट क्लिप के अंदर इसी तरह से हम करेंगे, एक की फ्रेम हम यहाँ पर बनाएंगे हंड्रेड परसेंट ओपासिटी का। तो ये की फ्रेम यहाँ पर बनाया और इसकी ओपासिटी हंड्रेड है। अब एक स्टार्टिंग में बनाएंगे जिसकी ओपासिटी हम यहाँ पर जीरो कर देंगे। तो देखिए यहाँ पर ये जो क्लिप है यहाँ पर फिर हंड्रेड से जीरो की तरफ आ रही है, यहाँ पर हंड्रेड से जीरो। ये देखिए यहाँ से दिखा देता हूँ मैं आपको, ओपासिटी के ऊपर जाएंगे इसको, और अब देखिए यहाँ पर ये देखिए ओपासिटी यहाँ से यहाँ जीरो हो रही है, यहाँ हंड्रेड परसेंट है, यहाँ जीरो हो रही है। और सेम इसी तरह से यहाँ पर ऊपर वाली क्लिप के अंदर देख सकते हैं, यहाँ जीरो से हंड्रेड हो रही है और दोनों के अंदर सेम इसी जगह से blur भी हो रहा है। तो इस तरह से पता ही नहीं चलेगा कब ट्रांजैक्शन चेंज हो जाएगा। जैसे कि लगेगा ये blur हो गया और नेक्स्ट वाला यहाँ पर, अ, blur होने के बाद में आ गया है तुरंत। तो ये इस तरह से फुटेज मैंने आपको blur को यूज़ लेकर के बनाना बताया है। और शार्पनेस को आप अपने किसी भी फुटेज के अंदर, जैसे ये फुटेज है इनके ऊपर भी आप शार्पनेस यूज़ लेकर ले सकते हैं। अगर आपको ज़रूरत हो कि बहुत ज़्यादा धुंधलाहट है, शार्पनेस की ज़रूरत है यहाँ पर, तो आप शार्पनेस को फिर ज़रूरत के हिसाब से यूज़ ले सकते हैं। तो ये मैंने आपको क्लिप बनाई, इसको अभी मैं आपको यहाँ पर चला करके भी दिखा देता हूँ। और जो मैं म्यूज़िक की बात कर रहा था वो यहाँ पर म्यूज़िक है, बैकग्राउंड के अंदर इस म्यूज़िक को भी हम रखेंगे तो बहुत ही अच्छी चलेगी। मैं क्या करता हूँ, इस को पहले यहाँ पर रेंडर कर लेता हूँ ताकि रेंडर करने के बाद में तो ये video पूरा चलेगा। तो रेंडर के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पर सीक्वेंस के अंदर रेंडर effect इनटू आउट यहाँ तक का लेना है हमें, तो यहाँ से लेकर यहाँ तक का इतना लेना है। सीक्वेंस के अंदर रेंडर इनटू आउट कर देते हैं, पूरी तरह से रेंडर हो जाएगा।
तो आपने देखा हमने इस तरह से इस एग्जाम्पल के ज़रिए एक Title animate किया है। बस एक टेक्स्ट के अंदर हमें Animation दिया, हमने Animation दिया और सभी को अंदर उसी को अप्लाई किया। तो बहुत ही आसान है। आप और भी अलग-अलग तरीके से blur को और Sharpen को यूज़ में ले सकते हैं जहां पर आपको इसकी आवश्यकता है। ये video आपको कैसा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताएं। मुझे आपकी कमेंट का हमेशा इंतज़ार रहता है। साथ ही आप इस video को लाइक ज़रूर करें अगर video आपको अच्छा लगा तो। ये video अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें ताकि आपके दोस्त भी सीख पाएंगे video एडिटिंग और adobe Premiere Pro। Channel को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब बटन के ऊपर क्लिक करने के बाद चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें ताकि जो भी मैं नए वीडियोस डालूंगा उनका आपको अपडेट तुरंत मिलेगा नोटिफिकेशन के जरिए और आप मेरे video से कनेक्टेड भी रहेंगे। ये video देखने के बाद में आप इसकी प्रैक्टिस करें और उसके बाद में नेक्स्ट video देखें। मिलते हैं adobe Premiere Pro के ही नेक्स्ट video के अंदर। Thank you.